गुजरात मा बेजर बावीसनी चुटनी पूर्वे AIMIM में पोतानी तैयार यू तेज करीशे गुजरात मा AIMIM नू समर्थन उभू करवा माटे असा सुद्धिन ओवेसी आजे अमदाबाद माहता मतपूर्ण शेक आजे साबरमती जेल मा बंद उत्रप्रदेश ना गैंस्टर और हत्यानी सदी बतावनार अतीक एहमद ने जेल मा मणवाना हता पर तेओ जेल पर पहुँचे ते पहलाज खानपूर नी लावेंटरी होटेल मा पोलीस से तेमने रोकी राख्या 2222 चुटनी माटे तेओ हाल रणनीती बनावा माटे पार्टी ना वरिस्ट नेता उने मड़ी रहा छे जम पार्टी ने विचारदारा साथे जोडाय लाने बुद्धी जीवी लोकों साथे मुलाकात पणते करवाना छे एएमायमना नेता असदुद्दिन ओवैसी आपनी साते चे ओवैसी जी सबसे पहले तो आपने कॉंग्रेस के कॉर्परेटर शैजाद कान और उनके साथ दूसरे कुछ कॉर्परेटरों से भी मुलाकात किये हम शैजाद साथ से मुलाकात हमारी हुई है इसलिए हम उनसे मिलना चाते थे क्योंकि एन पियर नर्सी के प्रोटेक्स में बढ़ा उनने बहुत काम किया था या जेल को भी गए और मुलाकात किये जाहरे हम पॉलिटिक्सी बात कियोंगे हाँ उनसे बात किये देखे आगे क क्या होता है 2022 की तैयारी है 2022 की तोर पर दिखा जाए हम एहमदाबाद को आज इसलिए आए हैं कि गुजरात की जंता का शुक्रिया अदा करने कि उन्होंने हमारे कॉर्परेटर को अपने आशिरवाद से अपनी दौाओं से वोट से नवाजा इसलिए वो एहमदाबाद में गोजरा में बरूच में मुडासा में कामियाब होए और हमारे जो कॉर्परेटरं से मुलाखाद करेंगे वो कैसा काम कर रहे हैं वो भी देखेंगे और आइंदा साल जो विधान सभा के चुनाओं है 12-13 महेने का उसकी तैयारी कैसे चल रही है क्या करना है वो मिलने के करेंगे इसका फैसला हमारे गुजरात के प्रेजिडेंट जनाब साबिर भाई करेंगे वहां का हमारे पूरे और्गनाजिशन के लोग बैटेंगे वो तैय करेंगे गुजरात में 2022 के चुनाओ को लेकर असदुद्दी नोवएसी और ए-इम-इम कितनी तियार है कॉंग्र हम लेकी तैयारी करेंगे अच्छे तरह से लड़ेंगे हमको यखीन है कि इंशाला दुबारा गुजरात की जनता हमको अपने आशिरवाद से अपनी महबबतों से नवाज देगी दूसरी बार आएंगे तो शायद कॉंग्रेस के कुछ नेता जोड़ते हुए दिखाए दे हजु कोई फोर पाड़वा तैयार नथी परन्तु 2022 नी तैयारी ने लईने तेवनी आ मुलाकाच छे